इस वासियों को अहिंसा का जो मार्ग दिखाया था वो लोक तंत्र की सबसे बड़ी ताकत है और उसी का पेणाम था कि सुदेशी सत्य और आहिंसा का पालन कैसे उन अंग्रेजों को भी देश सोड़ने के लिए मुझबूर कर दिया जिनके बारे में कहा जाता था कि अंग्रेजों के बारे में कि उनके राज में कभी सूर अस्त नहीं होता लेकिन भारत की आजादी के आंदोलन ने राष्टपिता महत्मा गांधी के नित्रतों में लड़ी इस लड़ाई में या साबित किया इस उसर पर रहानवंत्री मोदी जी के आवहान पर पुरे प्रदेश में बाबु के प्रती नमन और सरधानजली सुरूप सभी गराम पंचायतों में सभी नगर निकायों में स्वच्छानजली का एक कारिक्रम विसेश रुप से आयुजित चला है हम सब जानते हैं बापु को जहां स्वदेशी स्वावलंबन और सत्य और अहिंसा का मार्ग सबसे अच्छा मार्ग उन्होंने बता करके लोगों को इसके प्रतियाग गरही बनाया वहीं स्वच्छता भी उनके अभ्यान का एक महत्तुकूर पड़ाओ था भारत आज स्वच्छ भारत अभ्यान के माद्यम से पूजे बापु को सच्छांजली कारेकरम के माद्यम से भी अपनी सरधा ब्यक्त कर रहा है एक तरह बापु के प्रति नमन और दूसरी तरह महान स्वतंद्रता संग्राम सेनानी देश के दितियप प्रधान मंत्री जय जवान जय किसान का उत्गोस करके पूरे भारत वास्यों को सुरक्सा के प्रति भी और आत्म निर्वरता के प्रति भी आवहान करने वाले स्वर्गे लाल बहत्दुर सास्त्री जी की भी आज पावन जयनती है सास्त्री जी स्वतंद्रता संग्राम सेनानी तो थे ही पुजे बापु के परम अन्याई भी थे आज इन दोनों महापूर्सों के प्रती सरधा ब्यक्त करने देश और समाज के लिए उनके योगदान के प्रती नमन करने का एक अउसर है मैं प्रदेश सरकार और प्रदेश वासियों की ओर से भारत माता के इन दो महान सपोतों को नमन करते वे बिनम्र सर्धान जले अरपित करता हूँ